यूपी सिटी नियूज जुड़ी उत्तर प्रदेश से जैसा की ऑप्रेशन के पहले था यही नहीं डॉक्टर ने सफल ऑप्रेशन के लिए नाम पर पीडिता से लाखो रुपय भी ठग लिए अब डॉक्टर द्वारा ठगी गई पीडिता महिला और महिला का परिवार शहर के आला अधिकारियों की चोकट के साथ साथ सूबे के मु आमचीन दिपनेशिया मल्टी सूपर हॉस्पिटल में दिखाया जहां नूर जहां ने डॉक्टर विकास सुकला की सलाह पर पनेशिया डाइगनोस्टिक में MRI ब्रेन की जाँच कराई डॉक्टर दुश्यंत वार्षने ने की ती ये जाँच जाँच की रिपोर्ट आई तो पीडिता और उसके परिवार के पेरो तले जमीन खिसक गई MRI रिपोर्ट में नूर जहां को ब्रेन ट्यूमर होने की बात सामने आई ऑपरेशन द्वारा ठीक होने की कही गई बात परेशान परिवार जब रिपोर्ट लेकर डॉक्टर विकास सुकला से मिला तो डॉक्टर मल्टी सुपर हॉस्पिटल में ऑपरेशन के लिए भरती करा दिया ऑपरेशन के लिए डॉक्टर विकास सुकला ने परिवार से भारी भरकम रकम की डिमांड की जिसको देने के लिए परिवार भी तयार हो गया इस दौरान ऑपरेशन में लगबग 4,77,000 रुपे का खर्च जाया जिसे किसी तरह परिवार ने जोड़कर इलाज के लिए जमा करा दिया ऑपरेशन होने के बाद दर्द से नहीं मिला छुटकारा डॉक्टर विकास सुकला द्वारा नूजहां का ऑपरेशन कर ट्यूमर डाइगनॉस कर दिया गया जिसके बाद दिनांग 22 सितंबर 2020 को नूजहां को ये कहकर डिश्चार्च कर दिया कि वे बिल्कुल ठीक हैं नूजहां के घर आने के बाद पीडिता के सिर का दर्द कम नहीं हुआ तो नूजहां के कहने पर परिवार वालों ने डॉक्टर विकास सुकला से दुबारा संपर्ट किया डॉक्टर विकास सुकला ने कहा कि अभी नया नया ओपरेशन है कुछ दिनों के बाद सब ठीक हो जाएगा लेकिन काफी दिनों तक नूर जहां के सिर दर्द में आराम नहीं मिला तो परिवार ने 2 दिसंबर 2020 को पनेशिय डाइगनोस्टिक में दुबारा MRI ब्रेन करवाया जिसके बाद जो पिडिता नूर जहां का ब्रेन ट्यूमर खूबा हूँ वैसा ही निकला जैसा ओपरेशन कराने से पहले था आईए जानते हैं पिडिता के परिवार के सदसे मोहमद आरिफ खान से इसकी सर्जरी में इतना इतना पसे लगेगा हमने पूरा其實 औद दृसने पहले दी आज भी समस्या वाईए और पिंगें न्यूंकि तुन्होंने कहा कि जैस्ट कर्वाओं यह मेरी फिर से तो पिर हम जब उनकी जैस्ट करवा निकले गए तो उसमें यह निकला था प्र यह सुबर्ण बाहरने करें नहीं दूसरों उन्हीं के होस्पिटल से करवाई है उन्हीं पनेशिया डाइगनोस्टिक से जाच करवाई है और डॉक्टर विकास सुखला देख रहा है पहले जाच कराई थी तो भी उन्हीं के यहां बताया गया था कि ट्यूमर है और दुबारा फिर जाच कराई है जी उन्हीं के यहां ब